नमस्कार दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर आ रही है यूरोप से, जिसकी वजह से बताया जा रहा है कि यूएस और बाकी के जो यूरोपियन लीडर्स हैं, जैसे कि एंजेला merkel, इमैनुअल मैक्रॉन, तो यूएस और इन सभी लीडर्स के बीच में जो रिलेशंस हैं वो काफी खराब हो सकते हैं। इसका कारण यह है कि संडे को denmark में एक रिपोर्ट जारी किया गया है। ये आप देख सकते हो, denmark देश है, यूरोपियन यूनियन का पार्ट है और इसकी जो कैपिटल है कोपेनहेगन। तो denmark हो गया, बाकी के जितने भी देश आप यहां पर देख रहे हो ये आपस में अलाइज कहे जाते हैं और यूएस भी इनका अलाइज है ऐसा बताया जाता है। तो यहां पर क्या है कि denmark की जो पब्लिक ब्रॉडकास्टर है जिसका नाम है डीआर, इन्होंने एक रिपोर्ट जारी किया है। उस रिपोर्ट में बताया गया है कि 2012 से लेकर 2014 के बीच में यहां पर यूएस के द्वारा denmark की intelligence सर्विस का प्रयोग किया गया ताकि जो बाकी के यूरोप के देश हैं, United किंगडम, France, जर्मनी, इस तरह के जितने भी देश हैं उनके लीडर्स के ऊपर स्पाइंग की जाए। मतलब कि United किंगडम के अंदर जो लीडर हैं या फिर जर्मनी की जो एंजेला merkel हैं वो क्या सोच रही हैं, वो क्या कर रही हैं, इसको लेकर स्पाइंग की जाए। इसलिए यूएस ने कोलैबोरेशन किया denmark की intelligence सर्विस के साथ और इसी को लेकर अब यहां पर जो लीडर्स हैं, यूरोपियन लीडर्स हैं, वो काफी ज्यादा नाराज हैं। उन्होंने एक्सप्लेनेशन मांगा है। यहां पर आप न्यूज भी देख सकते हो, US spied on Angela Merkel and other European leaders with Danish secret service help. तो इसका एग्जैक्टली मतलब क्या है, ये एग्जैक्टली कब स्टार्ट हुआ और यहां पर रिपोर्ट अभी कैसे आ गया, इन सब के बारे में हम जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जैक्टली हुआ क्या है, denmark की जो intelligence सर्विस है, सीक्रेट सर्विस है, जैसे हमारे यहां पर देश में कहते हैं रॉ, ठीक है, वैसे ही वहां पर है, इसका नाम है डिफेंस intelligence सर्विस, एफई इसको शॉर्ट में कहा जाता है। तो इन्होंने यहां पर क्या किया था, nsa के साथ, nsa क्या है, यूएस की जो national security सर्विस है, तो इन दोनों के बीच में कुछ कोलैबोरेशन हुआ होगा या फिर यूएस ने प्रेशर बनाया होगा denmark के ऊपर कि हमें जो बाकी के यूरोपियन पॉलिटिशियंस हैं उनकी इंफॉर्मेशन चाहिए 2012 से लेकर 2014 के बीच में। तो ये पूरी घटना सामने आ गई है जिसको लेकर इतना ज्यादा विवाद हो गया है। तो यहां पर सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि किसने रिवील किया है। तो जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि संडे को एक रिपोर्ट जारी किया गया है Danish public service broadcaster DR के द्वारा। तो इन्होंने यहां पर एक रिपोर्ट जारी किया है और इसके अंदर ये सारी चीजें बताई गई हैं कि किस तरह से जो denmark की डिफेंस intelligence सर्विस है और यूएस की nsa है, इन दोनों के बीच में कोलैबोरेशन हुआ और जिसके तहत जर्मनी, France, स्वीडन, नॉर्वे, इन सभी देशों के जो लीडर्स हैं उनकी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यूएस तक पहुंचाई गई है। लेकिन यहां पर एक नोट करने वाली चीज यह है, ध्यान रखिएगा कि जो भी ये रिपोर्ट अभी आया है, जस्ट अभी संडे को रिलीज किया गया है, ये रिपोर्ट बिलोंग करता है 2015 में एक इंटरनल इन्वेस्टिगेशन किया गया था खुद डिफेंस, जो, जो denmark की डिफेंस सर्विसेज है ना, intelligence सर्विस जो मैंने आपको बताया, इन्होंने खुद का यहां पर एक इंटरनल इन्वेस्टिगेशन किया था और वो बेसिकली बिलोंग करता है स्नोडेन की वजह से।
एडवर्ड स्नोडेन आपने सुना होगा, इन्होंने आरोप लगाया था। मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बारे में, लेकिन जस्ट याद रखिएगा कि 2015 में इस तरह का कुछ इंटरनल इन्वेस्टिगेशन हुआ था और उसके बारे में अब जाकर रिवील किया गया है, जिसको लेकर यहां पर काफी ज्यादा डिबेट्स देखने को मिल रहे हैं। लेकिन यहां पर क्वेश्चन यह आता है कि आखिरकार यूएस ने, जो यूएस का nsa है, उसने किस प्रकार से कोलैबोरेट किया डेन, denmark के साथ, और यहां पर क्वेश्चन यह आता है कि denmark क्यों यहां पर प्रोवाइड करेगा, मतलब कि denmark के थ्रू बाकी के यूरोपियन लीडर्स के बारे में कैसे पता चल गया, जासूसी कैसे हो गई। तो बेसिकली यहां पर आपको समझना होगा अंडर सी केबल्स के बारे में। आपको पता होगा ना कि जितने भी इंटरनेट सर्विसेज हम यूज करते हैं, जैसे कि आप भी ये वीडियो देख रहे हो, कहीं से भी पूरे विश्व में जहां से भी डेटा आ रहा है वो ज्यादातर आपका अंडर सी केबल्स के माध्यम से आता है। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो, ये पूरा मैप आपको दिख रहा होगा यूरोप के अंदर, ये बहुत सारे अंडर सी केबल्स लगाए गए हैं। रिसेंटली हमने एक वीडियो भी देखा था, मैंने बनाया था, जहां पर रिलायंस जो है वो भारत के तौर पर भारत में अच्छे से यहां पर और ज्यादा इंटरनेट की सर्विस आए, तो रिलायंस जो है वो दो तरह की वायर्स को कनेक्ट कर रहा है, एक एशिया के साथ और एक यूरोप के साथ। तो इसी तरह से यूरोप में आप देखो बहुत सारे अंडर सी केबल्स मिल रहे होंगे, ये सारे अंडर सी केबल्स आपका नॉर्थ अमेरिका की तरफ जा रहे हैं और खुद यूरोप के अंदर आपको बहुत सारे अंडर सी केबल्स देखने को मिलेंगे। तो denmark के साथ क्या है ना कि जितने भी यूरोप के देश हैं, जर्मनी, France, स्पेन, यूके, इन सबकी सभी के साथ अगर आप देखिए तो अंडर सी केबल से ये जुड़ा हुआ है। तो ज्यादातर क्या होता है कि जो भी एक्टिविटी कर रहा है जर्मनी, France, ये लोग, वो denmark के माध्यम से होके जाता है। तो यहां पर यूएस ने क्या किया, denmark के intelligence सर्विस का इस्तेमाल किया और वहां से इंफॉर्मेशन निकलवाने की कोशिश की कि किस तरह से जर्मनी, France जो है वो लोग क्या कर रहे हैं, उनके यूरोपियन लीडर्स एग्जैक्टली क्या करना चाहते हैं। अब यहां पर लैंडिंग स्टेशन होते हैं, जो आप देख रहे हो ना, ये denmark में किस तरह से कनेक्ट किया गया है, इसको कहा जाता है लैंडिंग स्टेशन। यहां पर एक दूसरा देश होगा, इधर दूसरा देश होगा, और अंडर सी केबल आपका सी के नीचे से होते हुए गुजरते हुए और दूसरे लैंडिंग स्टेशन तक आता है। तो जब भी कोई एक देश यहां पर कोई एक्टिविटी कर रहा है तो दूसरे देश के माध्यम से वो कर रहा होगा, और अगर कोई तीसरा देश इस देश का इस्तेमाल करता है तो उसको पता चल जाएगा कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। और यहां पर अब आप देखिए कि ऐसा नहीं है कि जो टॉप लीडर्स हैं उन्हीं का इस्तेमाल किया गया है। यहां पर जो एंजेला merkel हैं जर्मनी की, इसके अलावा जर्मनी की जो फॉरेन मिनिस्टर हैं फ्रैंक वॉल्टर, उनका भी जासूसी किया गया है, उनके ऊपर भी जासूसी किया गया, और इस तरह के तमाम जो लीडर्स हैं उनके ऊपर जासूसी के आरोप लगाए जा रहे हैं अब यूएस के ऊपर। और जो भी ये रिपोर्ट आई है अभी संडे कोस्ट में, ये बताया गया है कि 2015 में जो इन्वेस्टिगेशन हुआ था उसके माध्यम से ये पता चला कि nsa जो सीक्रेट जो सर्विस एजेंसी है यूएस की, उनके पास सभी डेटा थे, चाहे टेक्स्ट मैसेजेस हो गया, टेलीफोन कॉल्स हो गए, इंटरनेट ट्रैफिक हो गया, अ, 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 जो जैसे कि अगर यूरोप के किसी लीडर ने कोई सर्च किया है, इंटरनेट पर कोई सर्च किया है, चैट्स किए हैं, मैसेजिंग सर्विस हो गए, इन सभी की जानकारी लगातार यूएस को पता चल रही थी। तो ये एक बहुत ही गंभीर आरोप है। आप खुद सोच के देखो कि हमारे देश के टॉप लीडर्स, अगर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के अगर कोई भी चीजों के बारे में कोई तीसरा देश अगर उसको सुन रहा है, जान रहा है, तो कितना ज्यादा ये बड़ा एक हमले जैसा हो सकता है। तो इसी की वजह से इसको लेकर काफी ज्यादा कंसर्न हो गया है। अब मैं आता हूं कि 2015 में एग्जैक्टली हुआ क्या। यहां पर बोला जा रहा है, इसका नाम दिया गया है Operation Dunhammer.
बेसिकली अगर आपको याद हो तो जो एडवर्ड स्नोडेन थे, एडवर्ड स्नोडेन जो है उन्होंने 2013 में कुछ लीक किया था। देखिए एडवर्ड स्नोडेन डायरेक्टली NSA के कॉन्ट्रैक्ट में थे, मतलब कॉन्ट्रैक्टर थे, nsa के साथ काम करते थे, ऐसा आप कह सकते हो। तो यहां पर आगे चलकर एक विसल ब्लोअर बन गए, मतलब उन्होंने यह रिवील कर दिया कि जो nsa है वो बड़ी मात्रा में स्पाइंग कर रहा होता है बाकी देशों के ऊपर, यूरोप के ऊपर, बहुत सारे देशों के ऊपर, हो सकता है भारत के ऊपर भी स्पाइंग करता हो। तो यहां पर यूएस इस तरह की चीजें लगातार करता रहता है, इसके बारे में उन्होंने रिवील कर दिया 2013 में। और यहां पर denmark का भी कुछ रोल आया था। इसी को देखते हुए क्या हुआ कि जो denmark की intelligence सर्विस है उन्होंने एक अपना इंटरनल इन्वेस्टिगेशन बैठा दिया और इस इन्वेस्टिगेशन का नाम दिया गया Operation Dunhammer. अब क्या होता है कि 2015 में इसकी फाइंडिंग सामने आती है, मतलब ऑब्वियसली बात है वो denmark के ही लोगों को पता चलेगा, उनकी जो intelligence सर्विस है उन्होंने अपना इंटरनल इन्वेस्टिगेशन बैठाया था। तो यहां पर फिर भी वो लोग क्या करते हैं कि जो कोलैबोरेशन था nsa के साथ उसको नहीं तोड़ते हैं। जस्ट यहां पर एडवर्ड स्नोडेन का क्या कहना था, चीजें कैसे लीक हो गई उसके बारे में इन्होंने जांच की। और यहां पर जो टॉप लीडर्स हैं denmark के intelligence सर्विस के, उन्होंने nsa के ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं की, क्योंकि पहले से ही आपको पता है, मैंने आपको बता दिया कि denmark जो है वो मिला हुआ था usa के साथ। तो अब देखिए क्या होता है, यहां पर सरकार चेंज हो जाती है, एक नए डिफेंस मिनिस्टर आती हैं यहां पर denmark के अंदर और उनको अपॉइंट किया जाता है जून 2019 में। और पिछले साल अगस्त के महीने में 2020 में यहां पर उनको बताया जाता है इन सब चीजों के बारे में एग्जैक्टली क्या हुआ था। इसकी वजह से उसी समय उसी मंथ में यहां पर बताया गया कि जो हेड हैं डिफेंस intelligence सर्विस के denmark के अंदर उनको बर्खास्त कर दिया गया, जो और भी तीन ऑफिशियल्स हैं उनको भी हटा दिया गया पदों से। और रिसेंटली यहां पर एक इंटरव्यू लिया गया उनसे और उनसे इसके बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया क्या कि systematic eavesdropping of close allies is unacceptable. मतलब उनका यही कहना था कि जो भी कुछ हुआ है यहां पर 2012 से 14 के बीच में जो भी कुछ हुआ होगा इट इज अनएक्सेप्टेबल, हम अपने अलाइज के साथ धोखा नहीं दे सकते, ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन क्वेश्चन यह आता है कि जो बाइडन का यहां पर क्या रोल है। देखिए स्नोडेन ने अपने कल के एक ट्वीट किया है, इसके बारे में यहां पर ट्वीट किया है थर्टी थर्टी फर्स्ट में आप देख सकते हो। यहां पर उन्होंने ट्वीट में बताया कि क्योंकि जो बाइडन 2012 से 14 अगर आपको याद होगा तो बराक ओबामा उस समय प्रेसिडेंट थे, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट जो बाइडन थे, तो उनकी अध्यक्षता में उनके सभी कुछ उनको पता था कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है। और डायरेक्टली स्नोडेन ने यहां पर उनके ऊपर आरोप लगा दिया है कि Biden is Biden is deeply involve in this whole operation. और यहां पर आप देख सकते हो उनसे सफाई भी मांगी है, Biden is well prepared to answer for this when he soon visit Europe. जब भी वो यूरोप आएंगे तो उनके पास आंसर होना चाहिए और उनको इसके बारे में जवाब देना चाहिए, क्योंकि वो पूरी तरह से इसके अंदर इन्वॉल्व थे। ऐसा यहां पर एडवर्ड स्नोडेन के लेटेस्ट ट्वीट में बोला गया है। अब जाहिर सी बात है कि इन सारी चीजों को देखकर जो इमैनुअल मैक्रॉन है, जो एंजेला merkel हैं, उनको पसंद तो आएगा नहीं। और इसी की वजह से यहां पर आप देखोगे france ने यहां पर स्टेटमेंट दिया है कि these allegations were extremely serious, और खुद जो मैक्रॉन है उन्होंने बोला है कि this is not acceptable between allies. जाहिर सी बात है कि वो अलाइज है यूएस आपस में और यूरोपियन के देश, और इस तरह से अगर वो करेंगे तो कहीं ना कहीं ये गलत होगा। और जो एंजेला merkel हैं उन्होंने भी इसके साथ एग्री किया है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन देखिए अब क्या है कि ये एलिगेशंस हैं, एक तरह से आप कह सकते हो जितनी भी चीजें हैं वो एलिगेशंस हैं। तो यहां पर अब देखना होगा कि क्या जो टाइज हैं सभी देशों के बीच में, यूएस और बाकी के जो यूरोपियन देश हैं, उनके टाइज पर क्या कोई इफेक्ट आता है कि नहीं आता है, फर्दर इसके ऊपर क्या कार्रवाई होती है। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको सब कुछ पता चल गया होगा कि जो भी जासूसी की बात चल रही है यहां पर वो एग्जैक्टली थी क्या। जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं, यहां पर यूरोप से रिलेटेड है, दैट इज बाल्टिक states. क्या आप मुझे बता सकते हो कि बाल्टिक states के अंदर कौन-कौन से देश आते हैं? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका राइट आंसर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हो, पीडीएफ चाहिए तो यहां पर टेलीग्राम पर आ सकते हैं, और अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.